हम लोग समझेंगे Past Participle के बारे में। Past Participle की खासियत ये होती है कि ये थर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। थर्ड फॉर्म कैसे लिखा जाता है? या तो कोई सेंटेंस के ठीक पहले थर्ड फॉर्म करके और कुछ लिखा होगा फ्रेज जो इस इंसान से, इस चीज़ से रिलेटेड होगा, या फिर कोई एक अपने पास नाउन है और उस नाउन के ठीक पहले ठीक पहले यहाँ पर वी थ्री लिखा होगा और सेंटेंस बाकी का लिखा होगा। यहाँ पे सेंटेंस अलग होगा, वी थ्री करके कुछ लिखा होगा, वो इससे कनेक्टेड होगा। यहाँ पे पूरे एक सेंटेंस होगा सिंगल, यहाँ पे एक नाउन से ठीक पहले वी थ्री आएगा। ये दोनों कंडीशन में Past Participle का हम लोग यूज़ मानते हैं वहाँ पर हैं। दूसरी बात, इनका एक्टिव और पैसिव फॉर्म सेम होता है, बस हमें सेंस निकालना होता है। अब वो कैसे होता है वो हम देखते हैं। देखो, बेसिकली अपनी वर्ब्स जो होती हैं, बेसिकली जो अपनी वर्ब्स होती हैं वो दो टाइप की होती हैं, रेगुलर वर्ब और इरेगुलर वर्ब। अब बात करें सर मेन वर्ब और ट्रांजिटिव वर्ब, इंट्रांजिटिव वर्ब भी होती है। देखो बोलने को बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन जो मेन वर्ब्स होती हैं वो ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव होती हैं, और मेन वर्ब्स ही दो तरीके की होती हैं, रेगुलर वर्ब और इरेगुलर वर्ब। रेगुलर इरेगुलर कहाँ से आ गए बीच में? रेगुलर का मतलब होता है कुछ ऐसी वर्ब्स जिसमें हम डी या ई डी या टी जोड़ दें तो वो अपनी बन जाती है रेगुलर वर्ब। जैसे कि dream, dreamed, dreamed, play, played, played, merge, merge, imagine, imagined, केवल डी जोड़ा वहाँ पे। और कुछ ऐसी वर्ब्स जिनके तीनों फॉर्म अलग अलग होते हैं वो कहलाती है अपनी इरेगुलर वर्ब। हमने यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म की डायरेक्ट थर्ड फॉर्म लिखी है और थर्ड फॉर्म को बोलते हैं Past Participle, यानी कि पास्ट फॉर्म। फिलहाल हमने यहाँ पे पास्ट पास्ट वर्ब के बारे में बात नहीं करेंगे, हम लोग बात करेंगे Past Participle के बारे में, जिसका चेहरा होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। और ये किसी सेंटेंस में वर्ब का काम नहीं करती है, ये एडजेक्टिव का काम करती है, इसीलिए इसको Verbal Adjective बोलते हैं। सर ये मेन वर्ब क्यों नहीं है? देखो हमने लिस्ट देखी थी फाइनाइट और नॉन फाइनाइट बीच में डिफरेंस। अगर केवल वी थ्री लिखा है और उसके ठीक पहले हेल्पिंग वर्ब अगर है तो तो ये मेन वर्ब है, तो ये मेन वर्ब है। अगर इसके पहले हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो फिर ये आपका Past Participle कहलाएगा, जो कि फंक्शन करेगा एडजेक्टिव की तरह। कैसे करेगा, क्या करेगा वो देखना है। लुक की थर्ड फॉर्म लुक्ड होती है, स्टे की स्टेड होती है, अराइव की अराइव्ड होती है, ट्राई की ट्राइड होती है, बाइट का बिटन होता है, फ्लाई का फ्लॉन होता है, हिट का हिट होता है, सेम रहती है, लीप की लेफ्ट होता है, स्विम की स्वम होता है। हमें ओवरऑल वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए।
वर्ब की थर्ड फॉर्म में दो टाइप की होती हैं, ये हम एडवांस के और ज़्यादा लेक्चर्स में देखेंगे। ये तो एडवांस चल ही रहे हैं और हाई लेवल पे पहुँचेंगे वहाँ पर इनको भी समझेंगे कि जो आपकी थर्ड फॉर्म होती हैं जो एज एन एडजेक्टिव वर्क करती हैं वो कभी कभी दो भी होती हैं, जिसमें से एक रियल में मेन वर्ब ही रहती है हमेशा और एक हो जाती है एडजेक्टिव। सब देखेंगे, परेशान नहीं होना। फिलहाल मुझे यहाँ पर थर्ड फॉर्म का चेहरा चाहिए था, जो कैसे बनता है वो मैंने बता दिया है। अब देखिए यहाँ पर <coughs> थोड़ा सा लॉजिकली है, ध्यान से पेशेंस से समझना, बहुत ध्यान से समझना। ही मेरा सब्जेक्ट हो गया, हैज़ मेरा हेल्पिंग वर्ब है, क्यों है? क्योंकि इसके बगल में गिवन थर्ड फॉर्म आई है मेन वर्ब। ऑल क्या हो गया? ऑल मेरा हो गया पॉजिटिव एडजेक्टिव, जिसके बगल में आर्टिकल आया, ऑर्डर से इसका हो जाएगा नाउन और ये गिवन का हो जाएगा ऑब्जेक्ट। कोई यहाँ तक दिक्कत है कि नहीं पहले बताओ। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। मैं यहाँ पर एक वर्ड ले रहा हूँ फिलहाल गिवन, गिव, और गिव को मैंने अभी यूज़ किया है एक मेन वर्ब की तरह थर्ड फॉर्म में। ही सब्जेक्ट हैज़ हेल्पिंग वर्ब के मेन वर्ब, बगल में आ जाओ, बगल में देखा ये तो मेरा पॉजेसिव सॉरी एडजेक्टिव है, यानी कि आर्टिक वो ऑल एडजेक्टिव है, मैंने गलत बोल दिया, पॉजेसिव एडजेक्टिव नहीं है बल्कि ये डिटरमाइनर है, ऑल ये एडजेक्टिव है, ये भी मेरा एडजेक्टिव है, ये द मेरा आर्टिकल है, गुड, गुड मेरा क्या हो गया? गुड मेरा एक एडजेक्टिव है। He has all the good orders, orders मेरा यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट एक नाउन है। फिर से समझो तो यहाँ पर इसके बगल में कोई मेन वर्ब तो है नहीं, तो ये मेरी बन जाएगी खुद मेन वर्ब। ये सब्जेक्ट हो गई, ये मेन वर्ब हो गई, ये आर्टिकल, ये आपका एडजेक्टिव हो गया, ये आर्टिकल हो गया, इस नाउन के पहले ये खुद की एडजेक्टिव आ गई। अब मैं चाहूँ तो इस गुड को हटा करके ये भी कर सकता हूँ, he main verb adjective article given, verb की थर्ड फॉर्म है, यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है। ये मेरी मेन वर्ब हुई, क्या ये मेरी मेन वर्ब है? इसके पहले हेल्पिंग वर्ब आई थी, क्या इसके पहले हेल्पिंग वर्ब है? नहीं है। इसका मतलब ये यहाँ पर वर्ब तो है ही, यहाँ पर ये Past Participle का काम कर रही है, Past Participle में काम हो चुका होता है। He has all the given orders, Hindi अर्थ देखना, ये इसका हो जाएगा ऑब्जेक्ट, यानी कि नाउन है और इस वर्ब का object. He has given all the orders, उसने सारे ऑर्डर दे दिए हैं, यहाँ पे इसका मतलब निकला देना। He has all the good orders, उसके पास सभी अच्छे ऑर्डर हैं, उसके पास सभी अच्छे ऑर्डर हैं।
उसने सभी ऑर्डर दे दिए हैं। He has all the given orders, उसके पास सभी दिए गए, देना नहीं, दिए गए ऑर्डर हैं, अच्छे ऑर्डर हैं, दिए गए ऑर्डर हैं। कंडीशन देखो दोनों की सेम है, तो ये यहाँ पर एडजेक्टिव का वर्क कर रहा है जो कि Participle है और जो ऑर्डर दे दिए जा चुके हैं परफेक्ट सेंस में है। दूसरी बात ये है कि ये एडजेक्टिव है और ये नाउन के पहले आया हुआ है और इसके पहले कोई हेल्पिंग हुआ है, तो ये एडजेक्टिव है। अब इसी तरह से he has all the qualification required for the job, ये रिक्वायर्ड जो है ये आपकी सेकंड फॉर्म भी होती है और थर्ड फॉर्म भी होती है। पहले हमें ये चेक करना है कि सेकंड फॉर्म है कि नहीं। अगर सेकंड फॉर्म है तो ये अपना सब्जेक्ट लाएगी। अब ध्यान दो कि ही हैज़, हैज़ मेरी मेन वर्ब हो गई और ये मेरा सब्जेक्ट हो गया, तो रिक्वायर्ड के लिए कोई दूसरा सब्जेक्ट यहाँ पर है नहीं, इसका मतलब ये मेरी वर्ब की थर्ड फॉर्म है। अगर ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है और अगर ये मेरी मेन वर्ब है, क्या मेन वर्ब इसलिए क्योंकि अभी भी इसका कोई सब्जेक्ट नहीं है, तो ये Past Participle माना जाएगा। अभी तो हमने ये सीखा था कि Past Participle किसी नाउन के पहले आकर के एडजेक्टिव का काम करता है, लेकिन इसके पहले तो, इसके बाद तो कोई नाउन है, इसके बाद तो प्रपोजिशन है, गड़बड़ है। देखो वी थ्री जो है वो किसी नाउन के पहले भी आ सकता है जो इसके लिए आता है, और वी थ्री और वी थ्री देखो अगर ये काम हो चुका है, अगर ये काम हो चुका है तो ये ऐसे लिखा जाएगा, और अगर कोई नाउन के लिए वो काम होना है, अगर वो काम होना है तो वी थ्री यहाँ लिखा जाता है। मैं ये कह रहा हूँ कि he has all the qualification required, देखो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन नहीं, he has all the qualification which are required for the job. देखो ये लिखा कैसे है, he has all the qualification एक sentence that are required for the job. यहाँ पर एक मैंने रिलेटिव प्रोनाउन डाला है, डाला है दैट या विच जो भी मान लो, यहाँ पे आर है। अभी मैंने बताया था आपको कुछ इस पहले वाले वीडियो में कि विच आर यहाँ पे कंजंक्शन और हेल्पिंग वर्ब छुपे होते हैं, तो ये इसके बारे में बता रहा है कि जो कि रिक्वायर्ड हैं, जो कि रिक्वायर्ड हैं जॉब के लिए, वो सारे सारे क्वालिफिकेशन उसके पास है। तो ध्यान देना पड़ेगा, ये ऐसे लिखे जाते हैं, damaged badly by the flood the school had to be rebuilt. अब ध्यान दो कि यहाँ पर ये इस सेंटेंस में आप ध्यान दो तो ये आर है, आर के बाद V one plus I N G आता है एक्टिव वॉइस में, यहाँ पर ये रखा है थर्ड फॉर्म में। क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्वालिफिकेशन खुद को रिक्वायरमेंट करेगी? नहीं, कोई दूसरा रिक्वायरमेंट उसकी चाहता है। पैसिव स्ट्रक्चर है यहाँ पर। He has all the given orders, क्या ऑर्डर खुद को दे सकता है? नहीं, किसी ने दिया होगा, पैसिव स्ट्रक्चर है। ध्यान दो वी थ्री जो पैसिव स्ट्रक्चर में भी आ रहा है और एक्टिव फॉर्म में भी आ सकता है। एक और देख लो, मोस्टली वी थ्री जो यूज़ होता है Past Participle की तरह, वो ज़्यादातर वो आपका पैसिव फॉर्म में यूज़ होता है। एक और ले लो, ए लॉस्ट चाइल्ड, एक खोया हुआ बच्चा। काम हो चुका खोने का, क्या बच्चे ने खुद को खोया है? नहीं, ये खोया हुआ है धोखे से या जानबूझ करके, कैसे भी। तो यहाँ पर एक बात ये क्लियर हो रही है कि ये पैसिव स्ट्रक्चर ही होते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो badly damaged badly by the flood, damaged मेरी वी थ्री है जो कि Past Participle है, बैडली एक एडवर्ब है जो कि इस वर्ब की विशेषता बता रहा है, बाय प्रपोर्शन हो गया, द फ्लड मेरा यहाँ पे एक नाउन है, ऑब्जेक्ट इस प्रपोर्शन का, और ये बता रहा है मैनर कैसे हुआ, by the flood. The school, अब देखो ये पैसिव स्ट्रक्चर क्योंकि स्कूल खुद को इंजर्ड नहीं कर सकता है, बैडली डैमेज नहीं कर सकता, वो फ्लड ने किया है, पैसिव स्ट्रक्चर है। The school had to be rebuilt, school के खुद को बनाएगा नहीं, इसलिए पैसिव स्ट्रक्चर डालना पड़ा टू बी। ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ। सेंटेंस क्या था? As the school had been badly damaged by the flood, जैसा कि स्कूल पहले से ही बहुत ही बुरी तरीके से बैड बैडली डैमेज हो चुका है, it had to be rebuilt, इसलिए इसको दोबारा बनाना पड़ेगा। इस लंबे से सेंटेंस को एग्जामिनेशन और न्यूज़पेपर में ऐसे रखा जाता है, ये तरीका, इसलिए हमें ये बातें समझ में नहीं आती हैं। जैसे ये सेंटेंस रियल में था, इसको वो ऐसे लिखेंगे न्यूज़पेपर में, इसलिए हमें समझ में नहीं आता न्यूज़पेपर। ये था तरीका। अब देखिए हम फिर से बात करते हैं कि if we want to emphasize an earlier time, मैं ये चाहता हूँ कि कोई काम पहले जो हुआ है उसको मुझे कुछ ज़्यादा ही स्पेशली शो करना है, उसको ज़्यादा ही शो करना है, तो मैं उस स्ट्रक्चर को पैसे परफेक्ट फॉर्म में लिखूँगा। कैसे लिखूँगा? जैसे कि आप मेरे पास आए और आपने कहा कि मैं नया मोबाइल ख़रीदना चाहता हूँ एक लाख रुपये वाला, और मेरी इच्छा नहीं है, तो जो बात मैं नहीं चाहता हूँ, जो बात मैं नहीं चाहता हूँ कि ये ना हो, उस बात को मैं ज़्यादा एम्फेसाइज करके बोलूँगा। मतलब जो बात मैं चाहता हूँ कि ये ना हो, जैसे मैं चाहता हूँ मोबाइल ना ख़रीदो और मैं इस पर दबाव डालना चाहता हूँ, तो इस पर मैं ज़्यादा दबाव डालूँगा, इसका बोलने का तरीका मेरा अलग होगा, और ये बात मैं पहले और बाद में कहाँ रखूँगा ये मेरा दिमाग अलग से वर्क करेगा। मैं लॉजिकली बात कर रहा हूँ, साइकोलॉजिकल। आप मेरे पास आए, आपने कहा एक लाख का मोबाइल ख़रीदना है और मुझे मना करना है, और मैं आपका दिल भी नहीं तोड़ना चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ आपका दिमाग बदल जाए और आप वो मोबाइल ना ख़रीदो, तो मैं कैसे बोलूँगा? एक लाख रुपए का मोबाइल ना ख़रीदो तो बढ़िया ही है, और ख़रीदना हो तो ख़रीद लो, ना ख़रीदो तो बढ़िया ही है। मतलब मैंने उस सेंटेंस को बड़ा एम्फेसाइज करके बोला और लेंदी बोला, और मैंने पहले ही बोला उसको, और ख़रीदना तो ख़रीद लो, और जब ख़रीदना तो ख़रीद ही लो। मतलब उस वाले जो काम मुझे नहीं करवाना है उसको लास्ट में बोला, उसको लास्ट में बोला, और मैंने बड़ा हल्के से बोल दिया है। तो जब मुझे कोई पहली बात, इंपॉर्टेंट बात ज़्यादा एम्फेसाइज करके बोलनी है तो मैं पहले लिखूँगा। कैसे लिखूँगा देखो, ये सेंटेंस एक लेते हैं, he has been nominated three times for an Oscar. Oscar एक अवार्ड होता है, वह तीन बार ऑस्कर के लिए नॉमिनेटेड हो चुका है। And he is one of his today's and he is one of today's most acclaimed film directors. और आज के टाइम पे बहुत ही वो प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध डायरेक्टर में से एक है। अच्छा, अब ध्यान दो, इस वन के बाद यानी कई में से एक निकालते हैं तो वहाँ पे सब्जेक्ट आता है प्लूरल, मतलब उसका जो नाउन अगला आता है प्लूरल। ये सारा का सारा वहाँ पर एक तरीके से एडजेक्टिव की तरह वर्क कर रहा है। अब हमें ध्यान ये देना है कि मुझे इस वाले को एक तरीके से एम्फेसाइज करके देना है कि थ्री टाइम नॉमिनेटेड है वो, और बाद में बताना है वो है क्या, वो डायरेक्टर वो क्या, वो बात की बात है। जैसे कि आप दुकान पे गए किसी के, आपका मोबाइल वहाँ पड़ा हुआ था, ख़राब था, आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो आप दुकानदार दुकान पर जाओगे ये पूछोगे कि दुकानदार ने क्या मेरा मोबाइल सही कर दिया है? ये ऐसे बोलोगे कि ये बोलो कि मोबाइल सही हो गया क्या, दुकानदार ने किया कि नौकर ने किया कि अपना सही हो, आपको इससे मतलब नहीं है। आपको मतलब इस बात से है क्या मोबाइल आपका सही हुआ है कि नहीं हुआ है। आप हिंदी में भी पैसे बोलते हो कि मोबाइल सही हो गया क्या, क्या मोबाइल खुद को सही कर सकता है क्या? नहीं। लेकिन वहाँ पे काम करने वाले का नाम मुझे इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए, इसलिए मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, इसलिए पैसिव वॉइस होता है। पैसिव वॉइस इसलिए होता है कि हमें काम करने वाले से कोई मतलब नहीं होता है, हमें काम से मतलब होता है, हमें चीज़ से मतलब होता है, वस्तु से मतलब होता है, इसलिए पैसे बोला जाता है। तो हैविंग बीन, देखो पहले ही नॉमिनेटेड हुआ, ये हो चुका है, तभी तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट डायरेक्टर में से एक बना है। तो हैविंग बीन नॉमिनेटेड थ्री टाइम्स, अब देखो कैसे बना, मैंने इसको किया फर्स्ट फॉर्म में चेंज, हैविंग बीन का ले लिया बीन, बाकी same. Having been nominated three times for an Oscar, he is one of today's most acclaimed film directors, बाकी सेम रहेगा मेरा। और ये काम देखो, ये ध्यान देना, ये परफेक्ट Participle में ये पैसे वो स्ट्रक्चर है। क्यों है पैसे है? क्योंकि इसने खुद को नॉमिनेट नहीं किया है, इसको नॉमिनेट किया गया था। बात आ रही समझ में? एक बार फिर से देख लो। The leaves that had fallen, way leaves जो टूटी हुई हैं, ये टूटी हुई थी। The leaves, the fallen leaves, हम क्या करेंगे, द फॉलन लीव्स, वे जो टूटी हुई लीव्स हैं, the leaves which are fallen या विच या दैट हैड फॉलन, इस स्ट्रक्चर को हम ऐसे लिख सकते हैं, इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हम ऐसे लिख सकते हैं और न्यूज़पेपर में ऐसा ही लिखा आता है, इसलिए समझ में नहीं आता है। द फॉलन लीव्स, दिमाग क्या कहता है, फॉलन थर्ड फॉर्म में हेल्पिंग में गायब कर दी, सेंटेंस कितना गलत लिखा है, गलत नहीं लिखा है, उसका स्ट्रक्चर चेंज है, उसको कॉन्ट्रैक्ट कर दिया इस सेंटेंस को। The fallen leaves covered the garden path, टूटी हुई पत्तियों ने गार्डन के जो रास्ता निकलने पर उसको ढक दिया है। एक और देखो फिर से, There was a hand written note on the table. Hand written note ये सिंगल वर्ड है, एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। टेबल पर हाथ से लिखा हुआ एक नोट रखा था, तो कैसे होगा? <coughs> A note, a note that had been written by hand, एक नोट जो हाथ से लिखा गया है उसको कैसे तोड़ दिया, मतलब उसको, इसको देखो कैसे तोड़ा यहाँ पर, एक नोट जो हाथ से लिखा हुआ है इसको कैसे बनाया, ए हैंड रिटन नोट। देखो कितने बड़े कितना छोटा कर दिया है। तो यही Participle, यही फाइनाइट वर्ब्स का खेल है कि बड़ी बड़ी चीज़ों को कैसे छोटा किया जाए और किस चीज़ को कहाँ कैसे लिखा जाए। तो वो सारी कहलाती टेक्निक हमारी present Participle के अंदर आती हैं और उनको हम देखते हैं अलग अलग तरीके से। हम चीज़ों को देखेंगे आगे।